वह कितनी भी सुंदर क्यों न हो, वह कितना भी अमीर क्यों न हो, वह कितना भी चालाक क्यों न हो। रोज पढ़ने का आदत डाल लो, सुबह में जल्दी उठने का आदत डाल लो। क्या आप इन सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं? नहीं ना, क्योंकि इन्हें ट्रांसलेट करने के लिए आपको सिर्फ टेंसेस और ग्रामर की ही नहीं, साथ ही साथ एडवांस English structure की भी ज़रूरत होती है। नो प्रॉब्लम, आज की वीडियो में हम वही सीखने वाले हैं, advance English structure with their meanings and examples. तो वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को क्लिक करिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला structure है गाइस, कितना भी क्यों ना हो। कई बार हम लोग ऐसे बोलते हैं, वह कितना भी अमीर क्यों ना हो या फिर वह कितना भी चालाक क्यों ना हो। ऐसे हिंदी वाक्यों को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए आप however plus subject plus may be का यूज़ करते हैं। कैसे करना है, एग्जाम्पल देखिए। वह कितना भी खूबसूरत क्यों ना हो, मैं उससे शादी नहीं कर सकता। आप बना सकते हैं, however beautiful she may be, I can not marry her. However beautiful she may be, I can not marry her. आप ऐसे बोल सकते हैं। एक और एग्जाम्पल देखिए, वह कितना भी अमीर क्यों ना हो, वह यह कार नहीं खरीद सकता। आप बना सकते हैं, however rich he may be, he can not buy this car. However rich he may be, he can not buy this car. आज का हमारा अगला structure है गाइस, आदत डाल लो। कई बार आप ऐसे बोलते हैं, सुबह उठने का आदत डाल लो या फिर कम पैसे खर्च करने का आदत डाल लो। ऐसे हिंदी वाक्यों को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए आप मेक अ हैबिट ऑफ का यूज़ करते हैं। कैसे करना है, एग्जाम्पल देखिए। सुबह में जल्दी उठने का आदत डाल लो, यह स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होता है। आप बना सकते हैं, make a habit of getting up early in the morning, it is beneficial for health. Make a habit of getting up early in the morning, it is beneficial for health. एक और एग्जाम्पल देखिए, रोज पढ़ने का आदत डालो, परीक्षा सर पर है। है ना, कई बार पेरेंट्स लोग ऐसे बोलते हैं, आप बोल सकते हैं इंग्लिश में, Make a habit of studying every day. Exam is round the corner. Make a habit of studying every day. Exam is round the corner. आप इस तरीके से बोल सकते हैं। आई होप गाइस आज की वीडियो लेक्चर आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रही होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आज की वीडियो लेक्चर आप लोगों को कैसी लगी। So thank you so much guys for watching this video. Keep watching and keep learning. Take care everyone.